हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says given the template strand DNA, यहाँ पर एक डीएनए का टेम्पलेट स्ट्रैंड दिया हुआ है which is your three prime T A C five prime. अब इसका हमें anticodon बताना है जो कि आरएनए से मैच करेगा। The anticodon that pair with corresponding mRNA codon could be. तो पहले हम क्या करेंगे, ये हमारा डीएनए सीक्वेंस था जो कि टेम्पलेट था। अब ये किसके लिए कोड करेगा, ये m-RNA के लिए कोड करेगा जो कि होगा five prime to three prime. अब five prime to three prime इसके करस्पॉन्डिंग होगा ना, तो टी से क्या कोड होगा, ए, ए से यू और सी से जी, ए यू जी। यहाँ पर ए यू जी आ जाएगा बच्चों। ये क्या था हमारा R N A, messenger R N A। अब इससे हमें क्या करना है, एंटीकोडॉन्स ढूंढने हैं इसके जो कि अटैच किससे होंगे, टी आर एन ए से। इसके एंटीकोडॉन्स क्या होंगे, वो करस्पॉन्डिंग होंगे इसके बेसिकली, तो वो हो जाएंगे three prime T, sorry T नहीं होगा यहाँ पर, वो आर एन ए की बात है, तो यहाँ पर होगा U A C five prime. तो U A C five prime हमारा आंसर होगा बच्चों। ये आपके एंटीकोडॉन्स होंगे जो कि किससे अटैच होंगे, m-RNA से अटैच होंगे, और m-RNA आपका ए यू जी आया, ठीक है ना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ ए यू जी दिया हुआ है five prime to three prime, ये बच्चों m-RNA होगा, ना कि ना कि आपका एंटीकोडॉन्स होगा जो कि m-RNA से अटैच होगा। ये गलत है, ये सी ए टी दिया हुआ है ये भी गलत है, जी यू ए दिया है ये भी गलत है, यू ए सी जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर डी। एंटीकोडॉन्स की बात करी गई है, मैंने यहाँ प्रूव कर दिया कि एंटीकोडॉन्स कौन से आके अटैच होंगे, तो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया बच्चों। Thank you, all the best.